हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन एंड Matrices की जो बी एक्सरसाइज है ख़त्म हो चुकी है, उसकी एक THEOREM करने जा रहे हैं। सिर्फ एक ही THEOREM है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है और यही मैं करवाऊंगी। तो बी एक्सरसाइज ख़त्म हो जाएगी, इसके बाद मैं वो क्वेश्चन करवाऊंगी जो आपकी बुक में नहीं है इसी एक्सरसाइज का, और टेन ईयर में वो आया हुआ है, मतलब पिछले एग्जाम्स में पूछा गया है, ठीक है। वैसे तो वो टाइप टू का क्वेश्चन है, तो नेक्स्ट वीडियो इंपॉर्टेंट होगी। ये THEOREM भी टेन ईयर में आ रखी है तो इसीलिए मैं करवा रही हूँ। इस एक्सरसाइज की सिर्फ एक ही THEOREM है। तो सबसे पहले स्टेटमेंट है U F and V F W F, तीन फाइनाइट डायमेंशनल वेक्टर स्पेस हैं। पहले की डायमेंशन एम है, दूसरे की एन है और तीसरे की पी है। डायमेंशन का मतलब होता है number of elements in basis, कि यू के बेसिस में कितनी काउंटिंग कितनी होगी, नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितने होंगे बेसिस में, वो होंगे एम। वी के बेसिस में एन नंबर ऑफ एलिमेंट होंगे और डब्ल्यू के बेसिस में पी नंबर ऑफ एलिमेंट्स होंगे, तभी तो ये इनकी डायमेंशन है। टी ट्रांसफॉर्मेशन मेरी यू से वी जा रही है <coughs> और टी टू ट्रांसफॉर्मेशन we से डब्ल्यू, टी वन यू से वी और टी टू वी से डब्ल्यू। लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन मुझे प्रूव क्या करना है, T two into T one की रिलेटिव मैट्रिक्स इक्वल आएगी T two relative matrix into T one relative matrix के। तो सबसे पहले जो गिवन है dimension of U V W, मैंने वो लिखी है गिवन। उसके बाद क्योंकि डायमेंशन अगर यू की एम है तो बी वन जो है यू का बेसिस है जिसमें एम नंबर ऑफ एलिमेंट्स होंगे, U one U two U M. V के बेसिस है बी टू, तो लेट किया है बी टू बेसिस है वी का, तो इसमें नंबर ऑफ एलिमेंट कहाँ तक होंगे, एन तक। और डब्लू जो है उसके बेसिस है बी थ्री और इसमें नंबर ऑफ एलिमेंट्स कहाँ तक होंगे, पी तक। इसके बाद ये ऑर्डर बेसिस लेने के बाद उसने बी वन सेट लिया, ये दोबारा से बी वन सेट। अगर ये बेसिस है यू का और you one you to, ये सारे के सारे बेसिस तो आते तो यू में से ही हैं, तो बेसिस ये सारे एलिमेंट you के होंगे। अगर इनकी इमेज ले लूँ, क्योंकि ट्रांसफॉर्मेशन you से वी जा रही है टी वन, तो ट्रांसफॉर्मेशन अगर यू से वी जा रही है तो ट्रांसफॉर्मेशन कर दूंगी एलिमेंट्स की, तो ये किसके एलिमेंट्स बन जाएंगे, वी के एलिमेंट्स। क्यों? क्योंकि ट्रांसफॉर्मेशन मेरी यू से वी जा रही है, तो जो यू के एलिमेंट्स होंगे जब उनकी ट्रांसफॉर्मेशन कर दो तो वो वी का ही एलिमेंट बन जाएगा, क्योंकि मैपिंग यहाँ से यू से वी तक है। अब जो टी के एलिमेंट्स हैं वो किसके बेसिस से बने होंगे, बी टू के बेसिस से। क्यों? क्योंकि वी का ये जो टी आईज वाले एलिमेंट हैं ये वी के एलिमेंट हैं और वी के बेसिस है बी टू, तो वी का हर एक एलिमेंट किससे बना होगा, बी टू के एलिमेंट से। तो इसीलिए मैंने टी वी, ये जो टी यू आईज है इसको कैसे लिख दिया, we eyes के कॉम्बिनेशन से बना होगा, तो मैंने कॉम्बिनेशन मतलब स्केलर्स का यूज़ करके प्लस का साइन आना था तो इसलिए समेशन डाल दिया। मतलब मेरे कहने का मतलब ये कि टी ऑफ you eyes जितने भी टी वन और you eyes होंगे वो कैसे बने होंगे, alpha one we one, प्लस हम alpha two V two alpha one one ले सकते हैं यहाँ पे two one plus alpha three one V three up to so on कहाँ तक चलेगा एन तक। तो इस तरह से हर एलिमेंट टी यू जे वाला टी वन यू जे का वो इन्हीं we eyes के कॉम्बिनेशन से बना है। तो रिलेटिव मैट्रिक्स जो टी वन और बी वन बी टू की होगी, वो होगी अल्फ़ा आई जे और एन क्रॉस एम की मैट्रिक्स बनेगी। ऐसा क्यों? क्योंकि कोफिशिएंट मैट्रिक्स जो होगी, जो कोफिशिएंट मैट्रिक्स होगी वो तो होगी ए आई जे की, लेकिन वो होगी एम क्रॉस एन की। लेकिन कोफिशिएंट मैट्रिक्स से अगर रिलेटिव मैट्रिक्स बनानी हो तो हम क्या कर देते हैं, उसका ट्रांसपोज ले लेते हैं, इसलिए एन से एम की बन जाएगी। और कोफिशिएंट मैट्रिक्स ऐसी क्यों होगी? क्योंकि मुझे पता है समेशन ये कहाँ तक जाएगा, अल्फ़ा ये one <coughs> two one three one और लास्ट एन वन चलेगा। तो one two three four five N तक कॉलम जाएँगे और एम तक रोज़ जाएँगी, क्योंकि इनकी गिनती एम तक है तो रोज़ एम तक होंगी और एन तक कॉलम्स होंगे, इसीलिए coefficient matrix M cross N की होगी। और जो इसकी रिलेटिव मैट्रिक्स है वो एन क्रॉस एम की होगी, ठीक है। इसके बाद इसके बाद यहाँ से कहते हैं बी टू जो है उस, वो किसके बेसिस हैं, वी के। अगर ये वी के एलिमेंट्स हैं, क्योंकि बी टू बेसिस है वी का, तो बेसिस के एलिमेंट वी वेक्टर स्पेस में तो होंगे ही, तो कैपिटल वी में तो वो है ही। तो इस, इनकी ट्रांसफॉर्मेशन इस पे यूज़ होगा टी टू। क्यों? क्योंकि वी किसकी डोमेन है, टी टू की, तो ट्रांसफॉर्मेशन जो चलेगी वी के एलिमेंट्स पे वो चलने वाली है हमारी टी टू, ठीक है। तो टी टू ट्रांसफॉर्मेशन इस पे चला दी। अब ये टी टू ट्रांसफॉर्मेशन बनी किससे है, ये जो टी टू ट्रांसफॉर्मेशन है मेरी, ये क्योंकि डब्लू का, डब्लू को बिलोंग कर रही है और डब्लू के बेसिस कौन है, बी थ्री, तो सेम मैंने टी टू वी आर कैसे लिख दिया, sum scalars B T R W T's. और ये भी ट्रांसफॉर्मेशन, इसकी रिलेटिव मैट्रिक्स क्या आएगी, सिर्फ कोफिशिएंट्स, और उनका रो और कॉलम का हिसाब किस तरह से, जैसे ऊपर जे वेरी कर रहा था वन से एम तक, तो एम पीछे, और जहाँ तक नंबर ऑफ एलिमेंट्स थे वो आगे। तो number of elements B three में हमारे पी तक हैं, तो पी आगे और एन पीछे, ठीक है। तो ये ऑर्डर हो गया इसका। इसके बाद हमने क्या करना है, दोनों की मैट्रिक्स की मल्टीप्लिकेशन करनी है, तो हमने मल्टीप्लिकेशन कर दी। अब सबसे पहले <coughs> मैंने टी वन और टी टू की मल्टीप्लिकेशन की, जो कि T one T two defined क्यों होगा, क्योंकि मैंने ट्रांसफॉर्मेशन, लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन में पढ़ा था कि मल्टीप्लिकेशन तभी पॉसिबल है अगर टी वन की ये जो राइट साइड पे होता है इसकी रेंज और जो लेफ़्ट साइड पे होता है उसकी डोमेन सेम हो, तभी ये मल्टीप्लिकेशन होने के लायक होते हैं। तो ये मल्टीप्लिकेटिव है क्यों, क्योंकि आप दे सकते हो वी वी सेम है।
तो टी टू टी वन ये जो मैंने अभी मल्टीप्लिकेशन का कंसेप्ट बताया ये चैप्टर फिफ्थ का है लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन का, ठीक है? उसमें जहाँ पे एलजेब्रा मेरी एक वीडियो होगी एलजेब्रा ऑफ़ जिसमें T one plus T two करना सिखाया होगा T one minus T two करना सिखाया होगा T one into T two करना सिखाया होगा exercise exercise third fourth exercise होगी फोर्थ या फोर्थ एक्सरसाइज बिल्कुल फोर्थ एक्सरसाइज होगी लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन चैप्टर की, उसकी वीडियोस देखना, उसमें मैंने शुरू में ही समझाया होगा कि मल्टीप्लिकेशन डिफाइंड कब होती है। तो इसके बाद चलते हैं टी वन टी टू की multi T two T one defined है। डिफाइंड है तो चलेगा कहाँ से? यू से डब्ल्यू तक। क्यों? क्योंकि जो टी वन है वो चला यू से वी और टी टू चला वी से डब्ल्यू तो टोटल रास्ता हो गया यू से डब्ल्यू। तो मैंने इसमें वैल्यू पुट की यू जे की, क्योंकि डोमेन का एलिमेंट यू जे है, पुट किया, अंदर जाएगा तो टी वन के साथ लगेगा। टी वन की पिछले पेज पे जो वैल्यू थी टी वन यू जे की, वो मैंने यहाँ पे पुट कर दी, जो पिछले पेज पे हमने यहाँ पे ये <coughs> ये वैल्यू मैंने यहाँ पे पुट कर दी। इसके बाद टी टू अंदर जाएगा क्योंकि अल्फ़ा बाहर निकल सकता है लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन में से, तो उसको बाहर निकाल दिया, टी टू को अंदर भेज। इसके बाद अल्फ़ा ये बाहर और टी टू इसके साथ लग गया। इसके बाद टी वी आई इसकी वैल्यू उठा के पुट कर दी, पिछले पेज पे लिखा था वहीं से हमने पुट कर दी वैल्यू। फिर अब स्केलर स्केलर इकट्ठे कर दिए हैं और इस फैक्टर को डब्ल्यू जे डब्ल्यू आई को बाहर निकाल दिया, ठीक है, होल्ड पे रख के इसको छोड़ दिया। <coughs> इसके बाद टी टू टी वन का अगर मैं बी वन बी टू के लिए रिलेटिव मैट्रिक्स देखूँ तो वो कोफिशिएंट मैट्रिक्स ही आएगी, उसका बस ट्रांसपोज कर देना। तो मैंने इसको लिखा, कोफिशिएंट्स को इकट्ठा समेशन डाला जो कि वन से लेके एन तक वेरी करेगा। अब इसका समेशन वन से एन तक वेरी कर रहा है, बीटा का डिपेंडेंट है, और साथ में अल्फ़ा जो है ये लिखा सारा हिसाब कि टी कहाँ से कहाँ तक वेरी करेगा, जे कहाँ से कहाँ तक वेरी करेगा, जो मेरा आई है वो वन से लेके एन तक वेरी कर रहा है। अगर बीटाज को इकट्ठा एक ब्रैकेट कर दूँ मैट्रिक्स तो वो बन जाएगी पिछले पेज भी की जो टी टू रिलेटिव मैट्रिक्स थी वो, और अल्फ़ा जेज को अलग कर दूँगी कोफिशिएंट्स को तो वो बन जाएगी टी टू वाली मैट्रिक्स। तो इसी तरह से T two relative to T one को मुझे T two relative into T one relative matrix prove करना था। Hence the result.